हेलो my dear student, स्वागत करता हूं मैं फिर से अपने यूट्यूब चैनल GCC ACADEMY में, जिसमें मैं कुछ इंग्लिश के कुछ ऐसे सेंटेंस लेकर के आया हूं, ठीक है, जिसके मदद से हम लोग आसानी से इंग्लिश बोल सकते हैं, ठीक है, जो बोलचाल की भाषा में प्रयोग होता है। ट्रांसलेट हम लोग बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो ट्रांसलेट है वह सब्जेक्ट प्लस लाइक और लाइक से plus to plus V one other word से करेंगे, ठीक है। मतलब मैं पढ़ना पसंद करता हूँ, मैं जाना पसंद करता हूँ, मैं खेलना पसंद करता हूँ, वह बोलना पसंद करता है। तो पसंद करने के सेंस में जो सेंटेंस होता है उसका आज हम लोग ट्रांसलेट करना सीखेंगे, ठीक है। देखिए ये सब जो सेंटेंस है, ये सब जो सेंटेंस है, पता है ना यह किस टेंस का है? आप लोग याद आ रहा होगा आप लोगों को, जो सिंपल प्रेजेंट टेंस का ये सब सेंटेंस है, क्योंकि लास्ट में जो है ता है ती है, है ना, ता है ती है ते हो ता हूँ, ये सब है। लास्ट में कोई कार्य हो रहा है तो यहाँ पे क्या कहलाता है, ये, ये सिंपल प्रेजेंट टेंस कहलाता है, या उसी का दूसरा नाम क्या होता है, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस, ठीक है। तो ये सब होता है। तो उसका अनुवाद तो हम लोग जानते हैं सिंपल कि उसका अनुवाद सब्जेक्ट से क्या होता है, सिंपल प्रेजेंट टेंस का। यहाँ देखिएगा सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव और प्लस ऑब्जेक्ट से, यानी कि अदर वर्ड से किया जाता है, ठीक है। तो ये सिंपल, जैसे मैं पढ़ता हूँ, I read, वह जाता है, he goes, है ना, राम हंसता है तो राम लाफ्स, है ना, इस तरह से सीता बोलती है, सीता स्पीक्स, ये ऐसे अनुवाद करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या चीज़ है कि पढ़ना पसंद करता हूँ, बोलना पसंद, यानी कि इसमें दो दो वर्ब आ रहा है। क्या है, दो दो एक्शन हो रहा है ना, देखिए कार्य हो रहा है। एक तो देखिए यहाँ पे सेंटेंस पे देखिए पढ़ना, देखिए पढ़ना एक वर्ड है, वर्ब है, ठीक है, क्रिया, और पसंद करना, पसंद करना भी एक क्या है, वर्ब है। तो जब दो दो जब वाक्य में जब वर्ब आ जाता है तो एक वर्ब के बाद टू लगाकर दूसरा वर्ब दिया जाता है, ठीक है, जिसको इन्फिनेटिव कहते हैं। टू, टू क्या होता है, इन्फिनेटिव होता है। जो दो वर्ब आ जाए, दो क्रिया आ जाए, दो कार्यों को दर्शा रहा हो, तो वहाँ पे टू का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जब टू का प्रयोग होगा, देखिए टू का प्रयोग करेंगे तो यहाँ देखिए सेंटेंस की बनावट जो हम यहाँ लिख दिए हैं, इसकी मदद से देखिए पूरा जो पांचों जो सेंटेंस है, जो वाक्य है, इसको बनाना सीखेंगे। चलिए यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट प्लस लाइक और likes, लाइक या likes लगाना है, प्लस टू लगा देना है, उसके बाद वर्ब वन लगाना है, उसके बाद अदर वर्ड जो आएगा उसको लगा देना है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा विचार कर लेते हैं लाइक और likes पे, लाइक और likes. यहाँ पे जो लाइक है वह we one होता है, क्या होता है, we one होता है, और यहाँ पे जो likes है वो वी फाइव है। ये तो पता है, बताए थे ना कि जिसमें एस और ई एस लग जाता है वह वी फाइव होता है, और जो सिंपली वर्ड होता है, जो वर्ब होता है वो we one कहलाता है, ठीक है। तो ये भी बात, एक और भी बात बता देते हैं कि बत-, पढ़े थे ना कि जो थर्ड पर्सन होता है, यानी कि किसी के बारे में चर्चा करते हैं, किसी के विषय में बोलते हैं, सिंगुलर नंबर होता है, तो वहाँ पे उसके साथ वी फाइव का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिए वी फाइव का प्रयोग यहाँ देखिए, ही He she it any name, किसी का नाम है, नेम है, तो उसके साथ क्या लगाते हैं, वी फाइव यानी कि एस और एस वाला वर्ड लगाते हैं। तो यहाँ पे likes हो जाएगा, ठीक है, likes हो जाएगा। अब बाकी जो है सबके साथ I, we, you, they, plural कोई नाउन हो गया, नाम हो गया, तो फिर उसके साथ लाइक लगाएंगे, ठीक है। तो ये तो जानते हैं हम लोग, है ना। ये लाइक क्या है, हमारा एक वर्ब है, क्रिया है, एक्शन है, ठीक है। तो जब दो दो वर्ब आ रहा है तो देखिए यहाँ पे लाइक और likes, क्योंकि लाइक का मतलब क्या होता है, पसंद करना होता है। लाइक, लाइक या likes, लाइक या likes का मतलब क्या होता है, पसंद, पसंद करना, पसंद करना होता है, पसंद उसको चाहना, है ना, पसंद करना, तो वही बात है। तो यहाँ देखिए इसको अनुवाद करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, देखिए आई क्या हो जाएगा, आई, आई, उसके बाद देखिए लाइक या likes, तो आई के साथ क्या लगेगा, लाइक लगेगा, क्योंकि यहाँ देखिए यहाँ पे क्या लगाते हैं, लाइक लगाएंगे, ठीक है। तो I like, उसके बाद क्या लगाना है, टू लगाना है, तो टू लिख देंगे, I like to. उसके बाद क्या, पढ़ना, पढ़ना के क्या होता है, रीड हो जाता है, रीड हो जाएगा, I like to read, ठीक है, ये हो गया। देखिए एक, एक फिर से इसको समझ लीजिए, I subject लिख दी आई, मैं पढ़ना पसंद करता हूँ, मैं पसंद करता हूँ, मैं पसंद करता हूँ, क्या चीज़ करना, पढ़ना, तो मैं लिख देंगे आई हो गया, उसका पसंद करना का लिख देंगे लाइक, ठीक है, लाइक या likes, यहाँ थर्ड पर्सन होगा तो likes हो जाएगा, फर्स्ट पर्सन है तो लाइक हो गया, I like, उसके बाद टू लगाना है, उसके बाद फिर ये वाला वर्ब लगाना है, ठीक है, पढ़ना, पढ़ना का रीड हो जाता है, ठीक है। दूसरा सेंटेंस देखिए क्या हो जाएगा, वह बोलना पसंद करता है, तो देखिए वह का क्या होता है, ही, ही हो जाएगा। उसके बाद थर्ड पर्सन है तो इसलिए पसंद करना का लाइक होता है, तो likes हो जाएगा, क्या हो जाएगा, likes हो जाएगा, तो he likes, उसके बाद क्या टू लगाना है, he likes to, उसके बाद क्या बोलना पसंद, बोलना यानी कि बोलना का क्या होता है, स्पीक होता है, he likes to speak, ठीक है। चलिए अब यहाँ एस और यस यहाँ लग गया वी फाइव का प्रयोग, तो यहाँ सिंपली तो यहाँ we one ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि कहीं एक ही जगह पे लगेगा वी फाइव, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे शुरुआत में लग गया, ठीक है। अब चलिए अगला सेंटेंस क्या है, राधा पढ़ाना पसंद करती है, तो देखिए राधा एक नाम है, तो राधा का राधा हो जाएगा राधा। उसके बाद क्या है, पसंद करती है, क्या तो यानी कि likes हो जाएगा ना, थर्ड पर्सन है, राधा likes, उसके बाद टू, टू लगा देना है। उसके बाद फिर क्या करना, पढ़ाना, तो पढ़ाना के क्या होता है, टीच, ठीक है, टीच होता है पढ़ाना का, पढ़ना का रीड होता है। चलिए बन गया ना। चलिए आगे देखिए क्या है, हम लोग बाजार जाना पसंद करते हैं, तो हम लोग का क्या होता है, वी, वी, उसके बाद क्या है, पसंद करते हैं, तो क्या हो जाएगा, पसंद करना क्या होता है, लाइक, यहाँ पे हम लोग है इसलिए लाइक ही रहेगा, लाइक। उसके बाद क्या जोड़ना है, टू, उसके बाद क्या है, जाना। इसमें अब दूसरा कार्य कौन हो रहा है, जाने का कार्य। उसके बाद क्या आ जाएगा, टू गो, है ना, गो हो गया। उसके बाद कहाँ जाना, बाजार जाना, मतलब कि क्या, टू मार्केट। जी हाँ, अब ये देखिए टू अब यहाँ भी लग गया। अब यहाँ टू एक स्थान से जब दूसरे स्थान जाते हैं तो जब स्थान का बोध होता है, यानी कि इंडिकेट हो रहा है कि कहाँ जा रहा है, तो वहाँ पे फिर टू का प्रयोग किया जाता है। ये तो पिछले वीडियो में भी पढ़ चुके हैं ना, टेंस वाला में भी, है ना, तो आज भी यहाँ पे आ गया, यानी कि टू। तो देखिए टू मार्केट, चलिए हो गया। अगला सेंटेंस देखिए क्या है, मेरे पिताजी गाना पसंद करते हैं। तो क्या हो जाएगा, my father, my father, इसके बाद क्या पसंद करते हैं। अब मेरे पिताजी, मेरे पिताजी अब क्या हो गए, थर्ड पर्सन हो गए। मेरे पिताजी, मेरे भैया, मेरी बहन, मेरी माँ, है ना, मेरे दोस्त, ये सब के सब क्या है, थर्ड पर्सन हो गया। तो थर्ड पर्सन आ गया तो उसके साथ फिर भी फाइव लगाते हैं। तो चलिए my father पसंद करना लाइक, तो यहाँ पे भी फाइव में लाइक्स हो जाएगा, लाइक्स। उसके बाद टू ऐड करना है और टू के बाद फिर क्या करना है, तो यहाँ वर्ब कौन है, गाना। यहाँ पे गाना जो मुंह से साउंड निकलता है वो नहीं, बल्कि गाने का कार्य, ठीक है। चलिए, यानी कोई भी गाने का कार्य, यानी कोई भी चीज़ भजन हो या कोई गाना हो, गाने का जो बोध होता है वो होता है, ठीक है, गाना। तो यहाँ पे लिखेंगे सिंग, ठीक है, यहाँ पे सिंग वर्ब होता है। एक गाना होता है कोई लाइन, ठीक है, लाइन होता है जो जैसे कि कोई गाना लिखा ना फिल्मी वगैरह में ना, फिल्मी दुनिया में नहीं लिखा होता है, गाना गाता है हीरो और हीरोनी, है ना, हीरोइन, तो आपस में दोनों यानी कि डांस करता है ये सब, तो वो सब गाना होता है, ठीक है। चलिए तो हो गया my father likes to sing, ये हो गया, ठीक है। तो इसको आज समझ में आ गया ना, लाइक और likes ka प्रयोग कैसे होता है। इसी तरह से वांट चाहना वाला लेकर के आएंगे, चाहना वाला सेंटेंस। जैसे मैं पढ़ना चाहता हूँ, वह बोलना चाहता है, वह जाना चाहता है, वह खेलना।